Everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni. तो अगर आपका क्लास ट्वेल्थ का बोर्ड एग्जाम है इंग्लिश का, तो आज मैं आपको पढ़ाऊंगी सबसे पहले The Last Lesson के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये वो क्वेश्चन है जो भैया शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चंस है, ये आएंगे ही आएंगे आपके एग्जाम में। बस इस तरीके से नहीं पूछे जाएंगे तो बस क्वेश्चन की थोड़ी लैंग्वेज बदल सकती है। दिखेंगे गारंटी के साथ, कह रही हूँ सौ परसेंट गारंटी के साथ। तुम्हें अपने पेपर के लिए, तुमने कुछ नहीं पढ़ रखा, तुम्हें कुछ नहीं आता इंग्लिश में, या तुम्हें रिवीजन करना है, या तुम्हें ऐसे क्वेश्चन चाहिए कि मैं ये दस बारह क्वेश्चन पढ़ूं और ऐसा हो मेरा पेपर स्मूथ लाइक बटर, तो ये दस क्वेश्चन को ऑन टिप्स कर लो और जो है अपने फुल मार्क्स पक्के कर लो। साथ ही के साथ में मैंने Last Lesson और Lost spring को क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश के हर सिलेबस को पढ़ा रखा है अपने चैनल पे। एनिमेटेड सीरीज भी आ चुकी है जिसमें मैंने एनिमेशन के थ्रू आप लोगों को पढ़ाया है, और जो है नॉर्मल सीरीज भी है जो यूजुअली मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है वो भी है। तुम्हारा जिससे मन करे पढ़ लेना, Last Lesson को समझ जरूर लेना इन क्वेश्चंस को देखने के बाद, ठीक है जी। चलो शुरू करते हैं हम अपने दस सबसे important question The Last Lesson के। रही बात नोट्स की, क्वेश्चन आंसर्स की, तो उसके लिए गाइस मैं आपको गूगल ड्राइव का लिंक प्रोवाइड करूंगी जहां से आप इन सभी नोट्स को, क्वेश्चन आंसर्स को डाउनलोड कर सकते हो। मैंने आप लोगों के लिए बनाए हैं hand written notes, let me show you hand written notes.
लोगों के लिए
तुम्हें दिक्कत होती है दीदी क्वेश्चन का आंसर बना के कैसे लिखेंगे, या मेरी वोकेबलरी अच्छी नहीं है, चैप्टर बार बार भूलते देखते हैं, मैंने बना दिया आपका शॉर्ट नोट्स, ठीक है। ये बस सैंपल पीस है, इसका इतना बड़ा बंडल रेडी है हर चैप्टर्स का, आप लोगों के क्वेश्चन आंसर्स का, पोएटिक डिवाइसेस का, पोएम्स की समरी का मैंने खुद अपने हाथों से लिखी है, और इसकी सबकी जो है मैंने ड्राइव बना दी है, पीडीएफ क्रिएट कर दिया जो तुम्हें गूगल ड्राइव पे मिल जाएंगे। इंस्टा पे मैं अपलोड करती रहती हूँ, इंस्टा से भी एक्सेस कर सकते हो और गूगल ड्राइव से जाके तो डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है जी। तो ये आपको मिल जाएंगे, क्वेश्चन आंसर्स पढ़ लो, और इंग्लिश के पेपर वाले दिन आपको सिर्फ मेरे चैनल पे आना है और जो लाइव सेशन के अंदर मैं आपको रिविजन कराऊंगी उसको रिवाइज कर लेना है। डन, चलो जी पढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा The Last Lesson का। तो सबसे पहले अटेंडेंस लगा दो कमेंट सेक्शन में, अपना नाम लिखो सारे के सारे और बता दो यस we are ready दीदी, हम ये शॉर्ट क्वेश्चन सीरीज को पूरा फॉलो करेंगे और सौ में से सौ लाएंगे अपने पेपर में। मुझे जानने हैं सबके नाम, क्या है तुम्हारा नाम? रोहन, करण, प्रिया, ठीक है, कमेंट सेक्शन के अंदर, क्योंकि तुम्हारे आएंगे सौ में से सौ, देख लेना।
बताओ मुझे कमेंट
चलो जी पढ़ते हैं। आज, आज इस साल तुम्हें डराया भी बहुत जा रहा है, मैंने देखा है कि तुम्हारा पेपर बहुत टफ आएगा, क्वेश्चन बड़े टफ आएंगे, ठीक है। अगर सुनना है ये सब बातें तो सुन लो, मेरे से पढ़ लो तो ना तुम्हें पेपर टफ लगेगा, ना तुम्हें आंसर बना के लिखने टफ लगेंगे, ठीक है। ना मैं बच्चों को डराती हूँ कि पेपर टफ आएगा, इवन दो मैं आप लोगों को पाँच छः साल से इंग्लिश पढ़ा रही हूँ, तो भाई मेरे बच्चों को तो पेपर टफ नहीं लगता है। तो आ जाना रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन भी अटेंड करने, तो पेपर भी टफ नहीं लगेगा, ठीक है जी। चलो पढ़ते हैं। What was Franz temptation and how did he resist it? Temptation मतलब क्या, फ्रांस का क्या मन कर रहा था और उसने किससे उस चीज़ को रेजिस्ट करा। तो सबसे पहले आपको बताना पड़ेगा इसमें भाई फ्रांस को दिक्कत क्या थी, स्टार्टिंग से बताना पड़ेगा। That France जो है लेट था स्कूल के लिए और एम हैमिल को उसने पार्टी कह रखा था एम हैमिल सर ने कि भाई तुम्हारा तो बेटा आज टेस्ट है पार्टिसिपल का, बट ये था नालायक, इसने कुछ पढ़ा नहीं था, इसलिए इसको डर भी लग रहा था अपने टीचर से। He was fear of getting a scolding, ठीक है, डर लग रहा था भाई मेरी तो डांट पिट जाएगी। उस दिन पे बहुत ब्राइट वेदर था। यहाँ से आपका रियल आंसर शुरू हो रहा है, बट रियल आंसर बताने से पहले आपको ये लाइन भी मेंशन करनी पड़ेगी that Franz was very late for school, M Hamel was to question the students on participles, Franz knew nothing about them and feared a scolding from his teacher, ठीक है। The bright weather, wood fields, chirping birds tempted him to stay out of doors. तो बहुत सारी चीज़ें थी जो उसने उसको जो है टेम्प्ट करा कि भाई बाहर घूमता हूँ, क्या ज़रूरत है स्कूल जाने की, बंक मारो, घूमो फिरो, प्रशियन सोल्जर्स को देखो। But then he overcame with the temptation and भाग के जाता है वो स्कूल। इसमें प्रशियन सोल्जर्स भी ऐड करना। डन जी, चलो अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। Why there was a crowd in front of the bulletin board at the town hall. तो ये मुझे पढ़ने की भी क्या जरूरत है, अगर तुमने Last Lesson चैप्टर पढ़ा है तो you all know that usually there used to be a crowd in front of the bulletin board at the town hall. All the bad news had come from there for the last 2 years. आज ही खाली भैया जमघट नहीं लगा था टाउन हॉल पे, बहुत भीड़ इकट्ठी आज ही टाउन हॉल के बुलेटिन बोर्ड पे नहीं हुई थी, नहीं, ये तो मनहूस है पिछले 2 सालों से जितनी बुरी खबर आई है हारी हुई जंगों की, कोई कमांडिंग ऑफिसर से कोई ऑर्डर आया है, बर्लिन के थ्रू कोई ऑर्डर आया है, कुछ भी जो भी कोई गलत सूचना उन्हें मिलती थी वो टाउन हॉल की नोटिस बोर्ड से मिलती थी। तो वो नोटिस उनको भी इनको भी वैसी फॉर्मेट का करवाया होगा जैसे हमने ट्वेल्थ इंग्लिश राइटिंग सेक्शन में पढ़ा है। नहीं पढ़ा है तो जल्दी जाके मेरी class twelfth English writing section में से नोटिस की वीडियो जाके देखो, तुम्हें कुछ और करने की ज़रूरत ही नहीं होगी। फिक्स लाइंस बता दिया, सही फॉर्मेट बता दिया है, 4 नंबर पक्के हो जाएंगे, ठीक है। तो नोटिस से मुझे याद आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं अब हम, तो आपको पूरा ये बता देना है। But that day another bad news shock them. क्या ऑर्डर आया था कि भाई बर्लिन से ऑर्डर आया कि जर्मन लैंग्वेज जो है अब इम्पोज करी जाएगी फ्रांस के एल्सेस एंड लॉरेन वाले लोगों के ऊपर। So the people had gathered to read bulletin board at the town, ठीक है। अगर आप इस क्वेश्चन के अंदर एल्सेस एंड लॉरेन मेंशन नहीं करोगे तो तुम्हारे मार्क्स कटेंगे, क्योंकि आपको बताया गया है सीधा सीधा कि फ्रांस की दो ही डिस्ट्रिक्ट जो एल्सेस लॉरेन है वहां पे ऑर्डर आया था जर्मन पढ़ाने का। ये नहीं तुम सिर्फ फ्रांस लिख दोगे तो शायद तुम्हारे नंबर कट जाए कि पूरे फ्रांस के लिए नहीं था ये ऑर्डर, ये था एल्सेस और लॉरेन के लिए। तो do mention Alsace and Lorraine also, ये चीज़ मैं आपको बताऊंगी वरना मैं आपके एग्जाम में मार्क्स कट जाते हैं। मैम होंगे, सर होंगे, जो भी आपके पेपर चेक कर रहे होंगे, उनके पास एक मार्किंग स्कीम होती है, उसमें लिखा होता है कि भैया ये ये चीज़ें आंसर में दिखनी चाहिए। करते हैं don't go so fast bub, you will get to your school in plenty of time. How are these words a lesson to Franz? ठीक है, तो इसको जो है फ्रांस को ये लाइन कौन बोलता है बताओ कमेंट सेक्शन में। बेटा यार जल्दी मत जा, आज स्कूल आराम से पहुंच जाएगा। बताओ कमेंट सेक्शन में कौन पहुंचता है, I am checking. ठीक है, तो भाई हम सबको पता है ये ब्लैक स्मिथ वॉचर बोलता है, ठीक है, जो लोहार था वो आवाज लगा के कहता है, वो अपने चेले के साथ वहाँ पे खड़ा हुआ था। अब वो फ्रांस के लिए एक लेसन क्यों था? वो एक had a habitual late comer.
Little Franz told.
क्या था लिटिल फ्रांस था, हैबिट थी उसकी स्कूल लेट जाने की, just like Nobita. Love to spend time outdoors rather than learning, इसे इधर उधर भटकना पसंद था रादर देन कि घर बैठ के पढ़ाई करे।
When Watcher said these words, he was being sarcastic, for the Germans had taken control of Alsace and Lorraine, and France has lost its opportunity for learning French in the near future. तो जब भैया उसने जो है कहा, हमारे वॉचर ने, लोहार ने जब उसको बोला कि बेटा तुझे आज जल्दी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बहुत समय है तेरा स्कूल पहुंचने में, तो वो सरकास्टिकली उसको बोल रहा था, एक ना एक तरीके से वो उसको कह रहा था बेटा आप क्या ही करेगा जल्दी स्कूल जाके, जो पढ़ने जा रहा है फ्रेंच वो तो तू पढ़ भी नहीं पाएगा। तो वो उसको कहीं ना कहीं रियलाइज़ करवाना चाह रहा था उस बच्चे को कि आज तक तो, तो बेटा तुमने अपनी पढ़ाई पे ध्यान दिया नहीं कि तुम फ्रेंच सीख लो, तुम फ्रेंच मैन हो, बट आज देखो तुम कितनी ही जल्दी आज चले जाते स्कूल, तुम्हारी अपॉर्चुनिटी तुमसे छिन चुकी है। ठीक है जी, तो इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, मार्क कर लो। Franz think will they make them sing in German even the pigeons? What does this tell us about the attitude of the Frenchman? ये क्वेश्चन आपको पेपर में ज़रूर दिखेगा, चाहे एमसीक्यू में दिख जाए, चाहे वन वर्ड में दिख जाए, चाहे आपको शॉर्ट में, चाहे लॉन्ग में, कहीं से भी, या इसका कोई वर्ड मीनिंग आ जाए, चाहे इसका कोई ट्रू फॉल्स आ जाए, कुछ भी किसी भी तरीके से दिख सकता है। तो फ्रांस अपने Last Lesson के समय पे जब ऊपर छत के ऊपर पिजन कुकू कर रहे होते हैं तो ये सोचता है कि क्या ये पिजन्स को भी जर्मन में बोलने के लिए जो है कहेंगे, और ये थॉट जो है उसकी फ्रेंच मैन का फियर रिवील कर रही है। वो कहीं ना कहीं डर रहा है कि भाई इस तरीके से तो ये जर्मन्स हमारे पे कम्प्लीटली डोमिनेट कर लेंगे और हमारे माइंड तक को ये एंसलेव करें कि हमें हमारी भाषा ही बोलने नहीं दे रहे हैं। तो ये उसका फियर भी शो कर रहा है कहीं ना कहीं कि वो बहुत डरा हुआ है कि अब ये क्या जर्मन, जर्मन के ये पिजन्स को भी कहेंगे, क्या क्या करवा के मानेंगे अब ये हमारे से। Why did Franz find the whole school strange and solemn? क्या दिखता है उसे स्कूल इतना अजीब सा क्यों दिखता है? तो in the absence of the noise of children learning, teacher rapping the ruler on the desk, the school was quite like a Sunday morning. Changes क्या थे स्कूल के अंदर? चेंजेस ये थे स्कूल के अंदर कि ना ही रूलर बज रहा था, ना ही बच्चे कुछ बोल रहे थे, सब बिल्कुल शांत था संडे मॉर्निंग की तरह। और जैसे वो क्लास के अंदर एंटर करता है तो वो हैरान हो जाता है कि जो विलेजर्स थी वो लास्ट बेंचर्स पे बैठे हैं और लास्ट बेंचेस पे बैठे हुए विलेजर्स भी बहुत सैड थे। अंकल जो उसके एम हैमिल सर थे उन्होंने नई ड्रेस पहन रखी थी अपनी, जो वो प्राइस डेज पे पहनते हैं, इसलिए सब कुछ उसे ऑड लगता है। ठीक है, What was the order from Berlin and how did it affect the class? Order क्या था जो बर्लिन से आया था, उसने क्लास पे क्या असर डाला? तो order which was served from Berlin was that no French language would be taught in the school of Alsace and Lorraine. तो क्या ऑर्डर आया था भाई, कल से एल्सेस और लॉरेन के स्कूलों के अंदर फ्रेंच लैंग्वेज बिल्कुल भी नहीं पढ़ाई जाएगी, only German would be taught, सिर्फ जर्मन पढ़ाई जाएगी। सो एम हैमिल जो उनके फ्रेंच टीचर थे उनको कहा गया था कि आप यहाँ से चले जाइए, कल एक नया जर्मन टीचर आएगा। इसका सब पे बहुत बुरा असर पड़ा। Everyone, everybody was repenting, wasting the time and not learning French, यानी कि सब जो है बहुत रिग्रेट में थे। एवरीवन वाज लाइक कि यार क्या गलती कर दी हमने ये, ठीक है। तो इसलिए सब बहुत परेशान थे कि उन्होंने जो है एक मौका अपनी लाइफ से गंवा दिया कि वो अपनी जो है मदर टंग को सीख पाए। When Franz thinks of M Hamel as a poor man, What was the boy's thoughts and feeling? तो वो अपने सर को कहते हैं पुअर मैन। पुअर मैन का मतलब क्या, वो उन्हें गरीब कह रहा है यहाँ पे? नहीं, उसका रियल मीनिंग बताओ। तो फ्रांस को उन पे ना दया आती है, उन पे तरस आता है ये सोच के अपने टीचर पे कि यार इनकी तो पूरी ज़िंदगी ही हम बच्चों के साथ निकली है, चालीस साल हो गए ये इसी स्कूल में हैं, यही क्लासरूम को देख रहे हैं, बस फर्नीचर पुराना हो गया और जो पेड़ पौधे इन्होंने लगाए थे वो बड़े हो चुके हैं, चालीस साल से इन्होंने हर दिन हमारे साथ गुजारा है और आज इनको ये कह दिया गया कि इन बच्चों को स्कूल को लीव करके आप चले जाओ। तो सोचो उस टीचर की लाइफ पे क्या इफेक्ट पड़ा होगा जब उसे कह दिया कि तुम जो है जो करते आ रहे हो चालीस सालों से, जो जो तुम्हारा मिशन है अपनी लाइफ का, वही तुम कल से जो है उससे हट जाओ। तो वो बुरा मानता है, उसे बुरा लगता है, बहुत तरस आता है अपने सर के ऊपर जिनसे उनका टीचिंग करने का हक ही छिन गया था। तो Franz realise that M Hamel was about to teach the last lesson and इसलिए उन्होंने अपने बढ़िया वाले कपड़े पहने थे। The thought of teacher leaving the school where he had taught for forty years made him feel sorry. तो उसके सर के ऊपर क्यों से लगा है, चालीस साल से पढ़ाते हुए इंसान को ऐसे एक मिनट में इन्होंने भगा दिया, तो उसे सर के लिए सॉरी फील होता है। और उसी समय वो अपने सर का क्रैंकी, क्रैंकी मतलब खड़ूस नेचर जो था, क्रैंकी वर्ड मेंशन कर देना है, Hamel had cranky nature but Franz forgot about it, ठीक है। तो फ्रांस उनके क्रैंकी नेचर, खड़ूस नेचर के बारे में भी वो भूल जाता है, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं। How does M Hamel prove to be an ideal teacher? अब मैं आपको एक बात बताती हूँ, हो सकता है कुछ बच्चों के क्वेश्चन थोड़े डिफरेंट लग रहे हो, थोड़े से डिफिकल्ट लग सकते हैं, क्योंकि ये आपकी शॉर्ट क्वेश्चन की सीरीज़ है। मैंने एक बेस क्वेश्चन सीरीज़ भी बना रखी है जहाँ पे कोर वाले क्वेश्चन होते हैं, तो उनको भी ज़रूर देखना। छः हैं, ज़्यादा नहीं है, ऐसा नहीं है कि मैं बहुत बहुत क्वेश्चन कराती हूँ। छः क्वेश्चन है, वो बेस क्वेश्चन है, छः छः सात सात, वो ऐसे क्वेश्चन है, उनकी बहुत ईजी लैंग्वेज है और वो बेस है, बेस का तो तुम्हें वैल्यू पता ही है क्या होती है बेस क्वेश्चंस की। तो इसके साथ में मैं उनको भी टैग कर दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वो तो एक ही वीडियो है एक घंटे की, उसमें सारे चैप्टर्स के FLAMINGO के बेस क्वेश्चन, तो उनको भी आप ज़रूर देख लेना, ठीक है जी। पढ़ते हैं। How does M Hamel prove to be an ideal teacher? M Hamel एक बढ़िया टीचर कैसे साबित होते हैं? तो एम हैमिल कन्विंस करते हैं the message of importance of love of mother tongue. वो लोगों को समझा देते हैं कि तुम अपनी मदर टंग को जो है अपने साथ में रखना, कभी मत भूलना, and patriotism. He explain things well and ask students to continue learning French even when he is gone. देखो एम हैमिल आखिरी दिन पे भी एक बहुत बड़ा जो है उनका कर्तव्य था उसे निभा के गए। उन्होंने इनडायरेक्टली ही सही लोगों को कह दिया वहाँ क्लास पे सभी को कि चाहे मैं यहाँ तुम्हें कल पढ़ाने के लिए फ्रेंच ना हूँ, तुम फ्रेंच लैंग्वेज को गार्ड करना, ये चाबी है तुम्हारे हर एक जेल के ताले की। क्यों? क्योंकि भाई अब जब जर्मन ने आके उन पर कब्जा कर लिया तो वो कहेंगे तुम फ्रेंच मत बोलो, बट जब तक वो फ्रेंच बोलते रहेंगे वो फ्रेंच मैन ही रहेंगे, उनकी फ्रेंच आइडेंटिटी उनसे छीनेगी नहीं। तो एम हैमिल जाते जाते कह के जाते हैं कि भैया मैं कल अगर चला गया, मैं तुम्हें स्कूल में पढ़ा नहीं रहा हूँ फ्रेंच, तो घर पे जैसे तैसे करके जो किताबें हैं तुम खुद से फ्रेंच लैंग्वेज पढ़ते रहना, आपस में जब बात करोगे फ्रेंच में ही करना, जिससे तुम्हारी आइडेंटिटी ना छिने और जर्मन्स कभी हमारे पे कब्जा ना कर पाए। तो जाते जाते वो एक बहुत बढ़िया सीख दे के जाते हैं अपने सभी स्कूल के लोगों को। Hence he prove to be an ideal teacher. ठीक है, जस्ट लाइक जैसे कि जो है यहाँ पे एक रेफरेंस दे रखा है, देखो जैसे कीपिंग क्वाइट में जो पैब्लो नेरुडा है, जो पोएट है, वो कहते हैं now I count up to twelve and you keep quiet and I will go. जैसे पैब्लो नेरुडा कीपिंग क्वाइट अगर आपने पोएम पढ़ी हो, पैरेलल क्वेश्चन आ सकते हैं ऐसे, वो भी क्या कहते हैं हम लोगों को बारह सेकंड तक चुप रहो, मेडिटेशन करो, अपनी गलतियों को समझो। और लास्ट में वो कहते हैं मैं तो जा रहा हूँ, तुम खुद को समझते रहो। तो वो अब बाकी जिम्मेवारी हमारे पे छोड़ के चले गए थे पोएम में कि भाई अब तुम हमेशा जब भी तुम्हें कभी बुरा फील हो रहा हो, जैसे भी फील हो रहा हो, बारह सेकंड तक चुप रहना, अपनी गलतियाँ मानना, और तुम्हें फ्यूचर फिर और समझ में आएगा क्या करना है आगे नहीं करना। ये कीपिंग क्वाइट पोएम का पूरा एक समरी है, समझ लो तुम। वो यही कहते हैं बारह सेकंड चुप रहो, बारह सेकंड मतलब है चुप रहो थोड़ी देर, अपनी गलतियाँ समझो। और फिर वो कहते हैं अब मैं तो जा रहा हूँ, लाइफ में आगे भी ऐसे ही करते रहना। एम हैमिल सर ने भी कुछ ऐसा ही करा, उन्होंने बाद में भी लॉन्ग लिव फ्रांस लिख दिया बोर्ड के ऊपर। उन्होंने कहा मैं तो जा रहा हूँ, समझ जाओ कि तुम्हें इस लैंग्वेज को प्रोटेक्ट करके रखना है, ये तुम्हारी चाबी है हर एक ताले की। तो उसका मतलब ये एक पैरेलल क्वेश्चन है। तो तभी मैंने कहा था ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ मैंने एक पैरेलल्स भी इंक्लूड करे हुए हैं। डन, अगला पढ़ते हैं। How can French language be key to their present? French language चाबी कैसे है हर ताले की? तो the Germans to spread nationalism impose the teaching of German in the school of Alsace and Lorraine. तो जर्मन चाह रहे थे कि उनकी जो है भाषा, उनका बहुत बोलबाला हो जाए, उनका दबदबा हो जाए, तो उन्होंने कहा कल से इनको जर्मन लैंग्वेज बोलाएंगे। एम हैमेल वहीं पे मोटिवेट करते हैं अपने स्टूडेंट्स को और विलेजर्स को टू लर्न फ्रेंच। तुम अभी भी फ्रेंच लर्न करते रहना और कभी मत भूलना, as it is their identity. And जब तक वो अंदर से फ्रेंच रहेंगे तब तक वो फ्रीडम के लिए लड़ते रहेंगे। ठीक है, अब वो खुद को जर्मन मान लेंगे, जर्मन बोल बोल के, तो वो कहाँ ही लड़ते हैं उनसे जर्मन से। वो कहते हैं ठीक है जी, अच्छा जर्मन बन जाते हैं। तो एम हैमेल बोल के जाते हैं कि भैया फ्रेंच बोलना, फ्रेंच रहना। ठीक है जी। Last question, what shows M Hamel's love for the French language? So as a mark of his love for the French language, M. Hamel gave a tribute to his mother tongue in the last lesson. उन्होंने फ्रेंच लैंग्वेज को बोला most beautiful language, most clear logical language, और उन्होंने अपील करी बच्चों को और विलेजर्स को कि अपनी मदर टंग को क्लोज टू हार्ट रखना, यानी कि मैं चला जाऊं बट इसे बोलना कभी भी लीव मत करना। तो most important question, France late क्यों था और बंक क्यों मारना चाह रहा था? Second important question, notice board पे भीड़ क्यों लगी थी? थर्ड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, will they make them in sing in German? Fifth important question है, स्कूल का बदला बदला माहौल क्या था? सिक्स्थ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि उनके जो Last Lesson था तो उसका उनकी क्लास पे क्या इफेक्ट पड़ा? सब बहुत परेशान थे, सब बहुत दुखी थे, सब बहुत बुरा मान रहे थे कि हमने ऐसी गलती क्यों करी।
एम हैमिल का कॉन्ट्रीब्यूशन, लास्ट में फ्रेंच लैंग्वेज की इंपॉर्टेंट जो एम हैमिल जी ने बताई, ये क्वेश्चन है, इसी के थ्रू आपका पेपर पूरा बना हुआ होगा, इससे ऊपर कुछ नहीं जाएगा। यहाँ मैंने आपको पूरे ऐसे क्वेश्चन आए हैं according to your CBSE material, her question इसमें एडेड है। पिछले पाँच सालों के स्टडी मटेरियल में से मैंने स्टडी करके हर क्वेश्चन को इसमें ऐड करा है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पी वाई क्यूज में से जो रिपीटेड है वो इसमें मैंशनड है। अब तुम्हारा काम है बेस भी एक बार देख लेना। दस क्वेश्चन ये हो गए, छः सात क्वेश्चन बेस क्वेश्चन सीरीज के हैं, ये क्वेश्चन हुए पक्का। You are very prepared for your board exam. चलो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, जहां हम पढ़ेंगे Lost spring के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ओके गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करो, वहाँ नोट्स लिंक मिल जाएगा। इंस्टाग्राम पे जाके फॉलो कर लो, वहाँ पे मैं सारे अपडेट्स देती रहती हूँ, वहाँ पे भी मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह अपलोड करती हूँ। कोई क्वेरीज हो तो मुझे डीएम कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।